हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को बताएंगे कि सामाजिक विज्ञान में यदि अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं तो आप सामाजिक विज्ञान में क्या ट्रिक लगा के आसानी से आप पास हो सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, ये जो पेपर है बोर्ड के द्वारा 2022 और 2023 में जो आपका बोर्ड 16 फरवरी से स्टार्ट होगा, उसमें जो आपका सामाजिक विज्ञान का पेपर होने वाला है, इसमें आपको ये जो पेपर है बोर्ड के द्वारा अब जारी किया गया है। इस पेपर को आपको बताएंगे कि यदि आप अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं तो आप किस प्रकार से आप आसानी से बोर्ड के एग्ज़ाम में लिखने का तरीका जानकर आप आसानी से कैसे पास हो सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे कुछ पॉइंट है, इस पॉइंट को आपको ध्यान देना पड़ेगा। देखिए फ्रेंड्स, 2023 में जो बोर्ड का परीक्षा होना है उसमें अभी तक आप कुछ नहीं पढ़े हैं तो आप सामाजिक विज्ञान में किस प्रकार से पास हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा बिना कुछ पढ़े पास होने का ट्रिक। फ्रेंड्स, ये हंड्रेड परसेंटेज जो ये ट्रिक है यदि आप लगाते हैं तो बोर्ड के एग्ज़ाम में आप हंड्रेड परसेंटेज अच्छे नंबरों से पास हो गए। ठीक है, सामाजिक विज्ञान में पास होने का ट्रिक इसके बारे में आपको बताएंगे फ्रेंड्स। आपको केवल तीन तरीका बताएंगे और तीन तरीका ही समझाएंगे जिससे आप समझ लेते हैं तो आप आसानी से बोर्ड के एग्ज़ाम में अच्छे नंबरों से पास होंगे। और यहाँ लिखने का तरीका भी बताएंगे जिससे टीचर जो होगा, जो आपके कापी चेक करेगा, वो खुश होकर अच्छे नंबर आपको देगा। ठीक है, इसमें क्या होगा फ्रेंड्स, आपको बताएंगे जो अभी तक जो कमज़ोर छात्र हैं, जो अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि बोर्ड के एग्ज़ाम में कैसे लिखें, क्या लिखें, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। तो कमज़ोर से कमज़ोर छात्र भी पास हो जाएंगे यदि आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं तो कमज़ोर से कमज़ोर जो छात्र है आसानी से पास हो जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको बताएंगे कि बहुविकल्पीय प्रश्न को कैसे आप हल करेंगे, फिर मानचित्र वाले जो दस नंबर का सवाल आता है उसको आप कैसे हल करेंगे, अति लघु उत्तरी और दीर्घ उत्तरी वाले जो प्रश्न है उसको आप कैसे हल करेंगे। ये वीडियो उन लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा जो अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं। फ्रेंड्स, आपको एक चीज़ बता दें कि जो स्टूडेंट यहाँ सबसे अच्छे प्रकार से तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो भी इम्पोर्टेंट साबित होगा, जो कुछ नहीं पढ़ रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो इम्पोर्टेंट साबित होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सभी टॉपिक पे बात करने से पहले आपको पहले बताते हैं कि इसका सामाजिक विज्ञान का जो सिलेबस है कौन सा प्रश्न कितने नंबर का पूछेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन मार्च को आपको सामाजिक विज्ञान का पेपर होगा जिसमें आपको सत्तर नंबर का क्या आएगा, टोटल पेपर होगा सत्तर में।
और समय जो रहेगा आपको मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा, जिसमें आपको पंद्रह मिनट पढ़ने के लिए समय मिलेगा, ठीक है। इसमें सामाजिक विज्ञान का जो पैटर्न है जो बोर्ड ने जारी किया है, इसमें आपको किस प्रकार से प्रश्न पूछेगा, ठीक है। देखिए इसमें पहले नंबर पर खंड और खंड ब में ये दो भागों में विभक्त होगा, जिसमें से खंड ए में बहुविकल्पीय प्रश्न होगा। बहुविकल्पीय प्रश्न में आपको 20 नंबर का प्रश्न होगा, प्रत्येक एक नंबर का होगा, जिससे आपको 20 नंबर का क्या होगा, बहुविकल्पीय प्रश्न होगा। इसके बारे में बताएंगे फ्रेंड्स किस ट्रिक से आप बहुविकल्पीय प्रश्न को हल करेंगे जिससे आप 20 में 20 प्राप्त कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसको 20 नंबर का जो है ओ एम आर सीट पे भरना होगा, ठीक है, ओ एम आर सीट पे भरना होगा। इसके बारे में बताएंगे आप किस प्रकार से ध्यान देना है ओ एम आर सीट भरते समय। खंड ब में है लघु उत्तरीय प्रश्न आपका चार आएगा, प्रत्येक प्रश्न चार नंबर का होगा, ठीक है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होगा चार, इसमें से प्रत्येक छः नंबर का आएगा। फिर इसके बाद आपका आएगा मानचित्र वाले सवाल जो दस आएंगे, जिसमें क्या करना होगा, एक एक नंबर का होगा, जिससे दस नंबर का आपका क्या होगा, मानचित्र वाले सवाल होंगे। जो प्रश्न पहले आएंगे उसको हल करना, इसके बारे में भी आपको समझाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बात करते हैं और बताते हैं फ्रेंड्स कि कैसे क्या हल करना है। सामाजिक विज्ञान के कापी लिखते समय आपको रखना है ध्यान। देखिए क्या ध्यान रखेंगे, सबसे पहले कौन सा प्रश्न हल करें और बहुविकल्पीय प्रश्न को कब हल करें, बहुविकल्पीय प्रश्न में क्या ट्रिक लगाएं, ठीक है, इन सभी बातों पे हल करते हैं। चलिए फ्रेंड्स आपको पहले बताते हैं कि बहुविकल्पीय प्रश्न में क्या ट्रिक लगाना है। फ्रेंड्स देखिए आपको इस प्रकार से 20 बहुविकल्पीय प्रश्न आएगा, तो पहले पेपर आपको दिखा देते हैं जो सामाजिक विज्ञान का बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है, ठीक है। देखिए आपका खंड अ में ये सामाजिक विज्ञान का पेपर का बहुविकल्पी है, कम से कम 20 प्रश्न पूछेगा, देख सकते हैं आप हैं, ठीक है। पहले एक बार देख लीजिए ध्यान से, सामाजिक विज्ञान का जो वायरल पेपर हुआ है बोर्ड के द्वारा, ये पेपर है, इसको आप देख लीजिए। फिर इसके बाद आपको बताते हैं क्या ट्रिक लगाना है, ठीक है। देख लीजिए पूरा पेपर देख लीजिए, ठीक है, एक बार देख सकते हैं पूरा पेपर। यहाँ पे आपको जल्दी जल्दी दिखा देते हैं पूरा पेपर फ्रेंड्स, जिससे आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं पूरा पेपर, आप देख लीजिए एक बार ध्यान से। देखिए फ्रेंड्स ये आप पेपर एक बार देख चुके हैं। अब इसमें देखिए हम इस पेपर को जब हल किए हैं तो मैक्सिमम कौन सा ऑप्शन, जैसे आपका ए बी सी और डी, इस तरह चार ऑप्शन आपको बहुविकल्पीय मिलेगा। इसमें इस पेपर को हल करने के बाद सबसे ज़्यादा जो ऑप्शन आपका सही आ रहा है वो सी आ रहा है। कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है? आप सी आ रहा है, फिर बी वाला, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स सी और बी में ही सबसे ज़्यादा ऑप्शन सही होता है, तो इसमें सी वाला जो ऑप्शन है सबसे ज़्यादा सही होता है। तो फ्रेंड्स देखिए यदि आप बहुविकल्पीय प्रश्न को एक बार ध्यान से देखिएगा, यदि इसमें आपको जो प्रश्न आ रहे होंगे उस पर तो आप टिक लगा लीजिएगा, ठीक है। अभी ओ एम आर सीट पे आपको भरना नहीं है इसको। जो प्रश्न जैसे आ रहा है, जैसे मान लीजिए ये प्रश्न हम हल कर रहे थे, इसमें मान लीजिए हमें ये प्रश्न सब आ रहा है तो इस पर हम टिक लगा दिए, लेकिन इसको क्या करेंगे, अभी भरेंगे नहीं, ठीक है। अब ओ एम आर सीट पे भरेंगे कब इसको, तो friends O M R sheet पे जब भी आपको इस पेपर में भर, ओ एम आर सीट पे इसको जब घेरना होगा इस तरह, तो इसको क्या कीजिएगा कि आप जो तीन घंटा मिलेगा, तीन घंटा में दो घंटा पहले पेपर हल कर लीजिएगा। सिर्फ एक घंटा जो लास्ट का मिलेगा आपको, उसमें क्या कीजिएगा, उसी समय आप ओ एम आर सीट पे इसको भरिएगा, ठीक है। ओ एम आर सीट पे कब भरना है, एकदम लास्ट समय में भरना है। क्यों कि आपका हो सकता है कि कुछ आपको बगल में जो स्टूडेंट है यदि कोई प्रश्न नहीं आ रहा है तो सहायता भी मिल सकता है। आप बातों को समझ लीजिएगा, ठीक है। कहने का मतलब मेरा क्या है, तो लास्ट में भरेंगे तो देखिए एक बार ये ओ एम आर सीट भर देंगे तो दोबारा इस पर काट पीट नहीं करना, इसीलिए इसको लास्ट में कर रहे हैं भरने के लिए कि यदि कोई प्रश्न आपको गलती मिल जा रहा है तो उसको आप सही कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन एक बार ओ एम आर सीट पर भर देंगे तो दोबारा इसको आप सही नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए इसको आप लास्ट में कीजिएगा, सिर्फ एक घंटा जब बचा रहेगा तब कर लीजिएगा। आपको भरने में बहुत लगेगा तो दो तीन या चार पाँच मिनट लगेगा, पाँच मिनट में पूरा प्रश्न बीसों का बीस आप भर सकते हैं। तो एम आर सीट में आप समझ में आ गया कौन सा ऑप्शन, यदि आपको कोई भी सहायता नहीं मिलता है और एक भी प्रश्न आपको नहीं आ रहा है तो मैक्सिमम सी या बी वाला आप रंग दीजिएगा, यानी गोला बना दीजिएगा, उस पर सही प्रश्न लगा दीजिएगा। देखिए आपको प्रूफ के साथ दिखाते हैं, चलिए एक बार देख लेते हैं हम क्यों बी और सी दिखा रहे हैं आपको। देखिए यहाँ से गिनते चलिएगा, पहले प्रश्न में क्या है, पहले में बी सही है, ठीक है। दूसरा में कौन सा सही है, सी सही है। सिर्फ प्रश्न गिनिए फ्रेंड्स, तब दिखाते हैं आपको। प्रूफ देख लीजिए, जैसे आपको यकीन हो जाएगा। देखिए यहाँ भी सी है और इस वाले प्रश्न में, चलिए दो प्रश्न छोड़ देते हैं, यहाँ भी देखिए सी है, यहाँ देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बी है आपका, ठीक है। बी सी सबसे ज़्यादा सही होता है फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए चलिए यहाँ पे दिखा देते हैं आपको, इस पेपर में देख लीजिए आप, देखिए यहाँ पे सी देख लीजिए, यहाँ पे सी देखिए, ठीक है, और यहाँ पे बी देख लीजिए। सबसे ज़्यादा कौन सही हो रहा है, सी और बी ही सही हो रहा है, ठीक है। सी और बी ही वाला प्रश्न सबसे ज़्यादा सही हो रहा है। देखिए यहाँ पे सी है, यहाँ पे देख सकते हैं सी है, यहाँ पे देख सकते हैं बी है, यहाँ पे सी देख लीजिए सी है। देखिए फ्रेंड्स बीस प्रश्न में से आपका कम से कम जो सी वाला ऑप्शन सही होगा वह ऑप्शन कम से कम आठ और नौ होगा, आठ या नौ। यदि आप बिना पढ़े आठ या बीस में से आठ या नौ नंबर प्राप्त कर सकते हैं सिर्फ एक ट्रिक जान के, तो आप समझ लीजिए कि जो स्टूडेंट सब साल भर पढ़ते हैं उनके बराबर में आप नंबर पा सकते हैं, ठीक है। तो आपका आठ या नौ सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको बताते हैं ये तो बहुविकल्पीय आप समझ गए होंगे किस तरह ट्रिक लगाना है। आप देख लिए ना कापी में कैसे आपको ये टिक लगाना है, ठीक है। अब चलिए दीर्घ उत्तरी लघु उत्तरी जो लिखने के लिए पेपर आता है उसको आप कैसे हल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह खंड ब में देगा आपको इस प्रश्न का आंसर कैसे लिखना है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, प्रत्येक प्रश्न देगा उसमें अथवा करके देगा। देखिए जैसे प्रथम विश्व युद्ध के बाद होने वाले महामंदी के कारणों की समीक्षा कीजिए। जैसे देखिए इन दोनों प्रश्न में से आपको हल करना है, इसमें से हमको समझ में आ रहा है कि कुछ हमको याद नहीं आ रहा, प्रथम विश्व युद्ध के बाद क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था हमको कुछ नहीं पता है, लेकिन इसका आंसर आप आसानी से लिख सकते हैं। देखिए कैसे लिखेंगे आप, यहाँ पे क्या कीजिएगा फ्रेंड्स, देखिए बताते हैं आपको। यहाँ पे प्रश्न प्रश्नोत्तर संख्या देखिए यहाँ पे लिखिएगा खंड ब है तो पहले खंड ब लिख लीजिएगा, खंड ब लिखिएगा, ठीक है। लिखने के बाद आप क्या कीजिएगा, यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या, प्रश्नोत्तर संख्या वन, ठीक है, इस प्रकार लिख लीजिएगा प्रश्नोत्तर संख्या वन। अब देखिए जैसे हमको इसके बारे में कुछ नहीं पता है तो अब कैसे इसको लिखेंगे। लिखा है प्रथम विश्व युद्ध के बाद होने वाला महामंदी के कारण, तो यहाँ पे हेडिंग डालिएगा प्रथम विश्व युद्ध, इसी में से देखिए फ्रेंड्स इसी प्रश्न में से आपको हेडिंग मिल जाएगा, युद्ध के बाद पश्चात लिख दीजिए, पश्चात लिखा है तो पश्चात होने वाले होने वाली महामंदी महामंदी के कारण। अब देखिए कारण, अब महामंदी मतलब कैसे आ सकता है महामंदी, तब महामंदी के बारे में जैसे आप वर्तमान समय में देख रहे हैं महामंदी कैसे आ रहा है, लिखेंगे कि सामान कम उपलब्ध होना, ठीक है, सामान जैसे आजकल मार्केट में क्या है, सामान कम उपलब्ध हो रहा है जिससे महामंदी आ रहा है, ठीक है, फसलों की कम उत्पादन होना। प्रथम विश्व युद्ध जब देखिए फ्रेंड्स युद्ध जब होगा तो वहाँ पे परमाणु बम अनेक प्रकार के जो हथियार यूज होने से कारण क्या होता है, वातावरण दूषित हो गया। वातावरण दूषित होने के कारण कारण क्या हुआ कि अनेक प्रकार के फसलों पर प्रभाव पड़ा, ठीक है, जिससे फसल क्या हुआ, अच्छी उत्पादन नहीं हुआ, ठीक है। या फिर इसके बाद कि दो देशों के बीच में जब युद्ध हुआ तो उन दो देशों के बीच में आपका क्या हुआ, अच्छे तालमेल ना होने के कारण आप सामानों का आयात निर्यात नहीं कर पाए। तो इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब जैसे आपको कुछ नहीं पता है फ्रेंड, जिसको पता है वो जिसको याद है तो अच्छे से लिख सकता है, लेकिन मान लीजिए हमें कुछ पेपर में पता नहीं है तो कैसे लिखेंगे, इस प्रकार हेडिंग डाल देंगे। फिर यहाँ पे लिखेंगे कि फसलों फसलों का नष्ट होना, ठीक है, इस तरह नष्ट होना पहला हेडिंग। देखिए फ्रेंड्स किस तरह फसलों का नष्ट होना, अब फसल कैसे नष्ट हुआ, युद्ध होगा तो फसल कैसे नष्ट होगा, इतना तो आपका दिमाग काम कर रहा होगा, कुछ लिख सकते हैं। दूसरा हेडिंग क्या डाल सकते हैं कि दो देशों में तालमेल का ना होना, तालमेल का ना होना, न होना। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप प्रश्न से ही आप दिमाग लगा के, आप थोड़ा सा भी हल्का सा दिमाग लगाएंगे तो आपको इसी में से हेडिंग। और एक चीज़ बता दें फ्रेंड्स, आपको सामाजिक विज्ञान का पेपर हल कर रहे हैं और दीर्घ उत्तरीय या लघु उत्तरीय जो भी प्रश्न है उसमें आप कम लिखिए, लेकिन अधिक से अधिक हेडिंग डालने का प्रयास कीजिए। यदि आप अधिक से अधिक हेडिंग डालते हैं तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे, ठीक है। क्या मिलेंगे फ्रेंड्स? आपको अच्छे से अच्छे नंबर मिलेंगे। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप प्रश्नों को देख लीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप लिखिएगा जैसे बताएं फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे सत्ता की साझेदारी, जाति राजनीति, इसी तरह आप हेडिंग आर्थिक जो प्रश्न आ रहा होगा, परिवहन। देखिए फ्रेंड्स, परिवहन तथा संचार के साधन किसी भी देश की जीवन रेखा तथा अर्थव्यवस्था। अब परिवहन के बारे में वर्तमान समय परिवहन के बारे में देख सकते हैं, मतलब परिवहन नहीं रहता तो आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जा पाएंगे, सामानों का आदान प्रदान आसानी से नहीं हो पाएगा। परिवहन होने से जो आपके साधन बस, ट्रेन, गाड़ी, हवाई जहाज़ जो चल रहा है उसी के बारे में आपको हेडिंग डाल डाल के लिख देना है। यदि लिख देंगे तो आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे। और फ्रेंड्स एक चीज़ आपको बता दें कि कोई भी प्रश्न आप एग्ज़ाम में छोड़ के मत आइएगा, इसी में से परिवहन साधन जैसे आप बताएं ना ऊपर वाले प्रश्न में कैसे हेडिंग बनाना है, उसी तरह इसमें से आप हेडिंग स्वयं बना सकते हैं, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स आपको बताते हैं कि मानचित्र वाला सवाल कैसे हल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आपको मानचित्र वाला दस नंबर का प्रश्न आता है, उसको कैसे हल करेंगे। यदि हमको कुछ नहीं मानचित्र के बारे में पता है लेकिन फिर भी आप भर देंगे तो आपको दस का दस नंबर मिल सकता है, ठीक है। सही से बस ट्रिक लगाइए कैसे भरेंगे। देखिए वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, मान लीजिए कि इसके बारे में हमको कुछ नहीं पता है, लेकिन यहाँ पे लिख दिए अमृतसर पंजाब में हुआ था, लेकिन इसके बारे में हमको कुछ पता नहीं कि वह स्थान जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो इस प्रकार का आपको मानचित्र रहेगा। अब मानचित्र में देखिए कैसे भरेंगे, कहीं से ऐसे उठाइएगा, मान लीजिए कि इधर है पंजाब, तो आपको पता होगा कहाँ पे होगा, तो पंजाब मान लीजिए यहाँ पे, तो ऐसे करके ऐसे खींच लीजिएगा और इसका क्या है, नौ का क है तो क लिख दीजिएगा। अब जैसे हमको पता नहीं है तो सिर्फ ऐसे खींच के क भी लिख देंगे ना तो आपको एग्जामिनर रहेगा तो एग्जामिनर जरूर आधा नंबर दे देगा इस पर, ठीक है, आधा नंबर जरूर देगा। ऐसे लिख देंगे क का आंसर ये है ना खींच के, तो आपको एग्जामिनर जरूर देगा। और इसके बारे में क्या लिखें, क लिख दीजिएगा, यहाँ पे लिखिए, लिख दीजिएगा जालिया वाला, जाली वाला बाग हत्याकांड, जो यहाँ पे लिखा वही लिख दीजिएगा बाग हत्याकांड। अब जैसे हमको पता नहीं है फ्रेंड्स तब बता रहे हैं, जिसको पता है तो अच्छे से लिखेगा, कांड साफ सुथरा से लिख दीजिएगा, ठीक है। यह है, इसी का आंसर लिखना है, लिख दिया आप। वह स्थान जहाँ से गांधी जी ने नमक बनाना प्रारंभ किया था, जैसे अब हमको पता नहीं है कि नमक कहाँ से बनना प्रारंभ हुआ था, कम से कम ये तो पता होगा कि गांधी जी रहते कहाँ थे, तो यहाँ पे जैसे हमको नहीं पता है तो यहाँ से मान लीजिए कि ये खींच लीजिएगा, ऐसे ही करके इसे खींच लीजिएगा। और चौथा का आंसर है आप, और ख का है तो यहाँ पे ख लिख दीजिएगा। और क्या लिखेंगे यहाँ पे, जो ये लिखा था ना नमक बनाना प्रारंभ किया था, लिखिए नमक बनाना प्रारंभ किए थे, नमक साफ सुथरा बस लिखिएगा, नमक बनाना प्रारंभ हुआ, तो इस प्रकार से आप सभी का आंसर जितने रहेगा मानचित्र में फ्रेंड्स, आपका ये दस नंबर में पूछेगा। और इसी तरह यदि आपको नहीं पता है फ्रेंड्स तो इस तरह आप करके खींच के बस वही जो प्रश्न में यहाँ पे जो पूछेगा उसी को यहाँ पे लिख दीजिएगा, क ख ज ग जो देगा, इस प्रकार से आप आसानी पूर्वक से भर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप सामाजिक विज्ञान का पेपर देते हैं तो आपका टोटल आता है सत्तर नंबर। सत्तर नंबर में आप यदि जो ट्रिक बताए हैं ट्रिक, यदि वो ट्रिक लगाते हैं फ्रेंड्स, यदि आपको सामाजिक विज्ञान में कुछ नहीं आ रहा है और ये ट्रिक लगाते हैं तो इस ट्रिक के माध्यम से सत्तर में कम से कम आपको पैंतालीस या पचास नंबर के करीब मिल सकता है। यदि उस ट्रिक से आप पढ़ते हैं और कोई भी प्रश्न का आंसर आप छोड़ के एग्जाम में नहीं आते हैं तो आपको कम से कम पैंतालीस में से आपको पैंतालीस या पचास नंबर मिल सकता है, ठीक है। और यदि एग्ज़ाम जो आपके स्कूल की तरफ से तीस नंबर मिलता है, तीस नंबर ये मिल जाए तो मान लीजिए पैंतालीस मिला, इधर से तीस जोड़ दीजिए, पाँच हो गया, चार तीन सात, मान लीजिए पचहत्तर नंबर आपको पूरा मिलता है। तो समझ लीजिए कि आप जो साल भर के, जो साल भर से पढ़ रहे हैं उनकी तुलना में बहुत आप अच्छे हो जाएंगे, ठीक है। ये टिक यदि आप लगाते हैं तो आप अच्छे प्रकार से सामाजिक विज्ञान में अच्छे नंबरों से पास हो जाएंगे, ठीक है। और फ्रेंड्स अंत में आपको बता देते हैं कि जो स्टूडेंट अच्छे से पढ़ रहे हैं वो अच्छे से पढ़ें। ये वीडियो उन लोगों के लिए सबसे ख़ास था कि जो अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं, जो सामाजिक विज्ञान में डर रहे हैं कि हम क्या लिखें, उनके लिए ये वीडियो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। लेकिन फ्रेंड्स जो पढ़ रहे हैं वो अपना याद करते रहे, पढ़ते रहें, एकदम ध्यान से पढ़ते रहें, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।